Lakhimpur में चौथे चरण के मतदान के लिए वोटरों का उत्साह चरम पर है। दोपहर होने वाली है, लेकिन आप देख रहे हैं ये छोटा सा जो मतदान केंद्र है पूर्व माध्यमिक विद्यालय बनवीरपुर, यहाँ पर वोटर के लिए कितनी लंबी लाइन लगी है। आप देखिए यहाँ पर छोटे-छोटे 4 बूथ हैं इस मतदान केंद्र में, लेकिन हर बूथ के बाहर जो लाइन है वो बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे वोटरों की लाइन भी बढ़ती जा रही है। और ये नेपाल बॉर्डर से सटा हुआ इलाका है जहां पर नेटवर्क की भी समस्याएं हैं, इसलिए कनेक्टिविटी नहीं है। कई बार जो यहाँ लोग मोबाइल फ़ोन लिए होते हैं वो कनेक्ट नहीं हो पाते हैं। यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन भी बहुत मुश्किल से चलता है और स्थानीय समस्याएं तो हैं ही। जो लोग हैं यहाँ पर वो मुखर होकर अपनी बात रखते हैं, अपनी समस्याएं रखते हैं। ये भीड़, ये मतदाताओं की, वोटर की भीड़ ये बता रही है कि यहाँ के जो छोटे से गांव के लोग हैं, बनवीरपुर गांव के लोग हैं, वो किस तरह से अपनी समस्याओं के लिए मुखरता से आ, सारी चीज़ों को, सारे मुद्दों को बढ़ चढ़ के पेश करते हैं। हम इस मतदान केंद्र के एकदम पास तक आ गए हैं और आपको नज़ारा दिखाना चाहेंगे कि यहाँ से अंदर वोटिंग चल रही है। पूरी प्रक्रिया आप सामने देख सकते हैं कि वो जो पोलिंग एजेंट हैं और निर्वाचन से जुड़े अधिकारी हैं वो वहाँ पर वोट डलवा रहे हैं। महिलाएं खड़ी हुई हैं, लाइन लगाए हुए। महिलाओं का उत्साह भी देखने लायक है। हमारे साथ यहाँ कुछ लोग हैं जिनसे हम बात करेंगे स्थानीय समस्याओं के बारे में। पापा जी, क्या नाम है आपका?
दर्शन सिंह।
ये बताइए पापा जी, स्थानीय समस्याएं क्या है यहाँ पे Lakhimpur के छोटे से जो बॉर्डर से सटा इलाका है, बहुत पिछड़ा भी है, यहाँ पर बहुत विकास नहीं देख रहे हैं हम, क्या-क्या समस्याएं प्रमुख हैं?
समस्या रोड की भी समस्या बहुत है, आज भी निकलने को रास्ता कोई नहीं है। बाढ़ की समस्या भी है। गैया बाढ़ इधर नेपाल से पानी आता है, नेपाल से आता पानी।
बाढ़ किस वजह से आती है? नेपाल से।
बाढ़ की समस्या, फसल अब की पिछले साल से धान नहीं हुआ, ना अब की धान हुआ है, सब फसल मर गई है। अब बाकी रोड की समस्या बहुत है, गैया की समस्या बहुत है।
वो छुट्टा जानवर,
छूटा जानवर जो बारह है जानवर हैं बहुत, हजारों की गिनती कोई एक आधा जानवर नहीं है।
अच्छा, इधर तो बड़े किसान कहलाए जाते हैं जो तराई क्षेत्र के हैं, उनको उन्होंने तो अपने खेत घेर रखे होंगे तार बाड़ से, उसके बाद भी ये समस्या है?
तार लगी है, तार के अंदर से भी घुस के खा जाते हैं। जैसे ये रस्सी लगी है तो इसके अंदर से भी घुस के खा जाते हैं। और जरा से भी अगर आदमी खेत में ना हुआ तो सब खेत खा जाती है, बचा नहीं मिलता।
कब से चल रही है ये समस्याएं?
ये समस्या मेरे ख्याल होगी साल दो, दो साल हो गए, तीन साल।
कोई निराकरण के लिए उपाय नहीं है?
कोई नहीं, कोई किसी ने कार्रवाई किया ही नहीं, टोटल किसी ने देखा ही नहीं।
ये भी कुछ कहना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम रमेश तिवारी है। तो यहाँ जो है कई समस्याएं हैं। आवारा पशुओं की बहुत समस्या है। यह 2014 से समस्या बनी हुई है। हमने कई बार मुख्यमंत्री हेल्पलाइन पर भी बात की, लेकिन यहाँ कोई आया नहीं। और बाढ़ की भी समस्या है, ना कोई अस्पताल है यहाँ।
अस्पताल भी नहीं है या प्राथमिक जो स्वास्थ्य केंद्र होते हैं वो भी नहीं है?
नहीं, वो छोटे छोटे वहाँ को दवाई नहीं मिलती है।
ये कुछ भी नहीं यहाँ पे है। बाढ़ में सारी फसल नष्ट हो जाती है। और ये कोई गवर्नमेंट यहाँ कुछ करती नहीं बाढ़ के बारे में।
तो यहाँ तो जो अ, मंत्री हैं, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री का गांव है ये, पैतृक आवास है, वो यहाँ रहते भी हैं, उसके बाद भी
कोई अस्पताल नहीं है। तो दिन दिहाड़े तो किसानों को कुचला गया, दिन दिहाड़े कुचला गया, कुछ नहीं हुआ। दिन दिहाड़े किसानों को कुचला गया, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ।
तो आप लोग उनसे अपनी समस्याएं नहीं बताते हैं?
समस्या उससे क्या बताएंगे, जब कोई पूछ सुनता ही नहीं है तो समस्या किसको बताओगे? जब खुद ही मंत्री होकर कुचल रहा है तो समस्या किसके आगे बताओगे?
आपके लिए क्या यहाँ पर स्थानीय मुद्दे हैं?
बड़े बड़े आदमियों को दिक्कत, गरीब आदमी की कौन
यही बताना था, बता दिया, यही मुद्दे हैं।
यही मुद्दे हैं। देखिए सबकी जुबान पर यही बात है। हमारे साथ ये पहली बार वोट डालने आए हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम श्याम जी।
श्याम। श्याम बताइए, आप किन मुद्दों पर वोट देने आए हैं? आपको क्या लगता है कि आपके वोट देने से क्या परिवर्तन आएगा?
परिवर्तन ये होगा अब किन मोदी जी आने वाले हैं। बस।
अच्छा, मोदी जी आने वाले हैं, परिवर्तन ये होगा। ये सबकी अपनी अपनी बातें हैं, सबकी अपने अपने किस्से हैं, समस्याएं हैं। पापा जी, क्या नाम है आपका?
चंचल सिंह जी।
अच्छा, ये बताइए, यहाँ पर जो वोट आप दे रहे हैं, इस छोटे से गांव में बॉर्डर से सटा हुआ है, तो क्या-क्या समस्याएं आपको पेश आती हैं पूरे जीवन में, दैनिक जीवन में? उसके आधार पर ही सरकार चुनते होंगे कि समस्या का निराकरण करेगा जो।
हाँ जी, हाँ जी, इसलिए चुनते हैं।
तो क्या समस्याएं?
समस्या हमारी बहुत है, खेती को रात दिन हमको जागना पड़ता है, वो इतनी गैया राखी करना पड़ता है, कोई हिसाब नहीं, बहुत परेशानी है इसकी।
परेशानी है। आप क्या कहेंगे और क्या चीज़ें हैं जो आ,
आगे इधर पूछ लीजिए
हाँ बताइए, क्या आप कहेंगे इस, आ, आज जो
सर परेशानी है ठीक है, सभी सरकार में सही है सब। हाँ जी।
अच्छा, सरकार में सब सही है, और वो जो बता रहे हैं कि किसान परेशान है, खेत चर जाती हैं गाय, और
अरे साहब जी तो गैया किन की इनकी है, हमारी है, इन्हीं लोग तो छोड़ रखे हैं, अपना बांधे अपना खिलाइए।
ये भी बात बिल्कुल सही कही।
जी सर।
बाढ़ की समस्या,
बाढ़ की तो आती रहती है, ये दो साल से तो ज़्यादा किया, नहीं तो बाढ़ भी है समस्या साहब।
बाढ़ की समस्या आती रहती है। और आ, हम दिखाएंगे आपको नज़ारा इधर का। ये महिलाएं भी हैं जो बड़े उत्साह से वोट डालने के लिए आई हैं। इससे पहले हम आपको इस बनवीरपुर गांव की पूरी कहानी बता दें। ये दरअसल निघासन विधानसभा क्षेत्र में ये गांव आता है और बिल्कुल नेपाल बॉर्डर से सटा हुआ है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जो अजय मिश्रा टेनी हैं, ये उनका पैतृक आवास है। और बीती, बीते साल तीन अक्टूबर को जो घटना हुई थी तिकुनिया इलाके में, जिसने पूरे देश में तूफान मचा दिया था, वो घटना इससे, इस गांव से साढ़े तीन किलोमीटर दूर तिकुनिया इलाका है, वहाँ पर हुई थी। उसमें आठ लोगों की मौत हुई थी। ये कहा जा रहा है कि जिस जीप से कुचलकर चार किसान और एक पत्रकार मारे गए थे, उस जीप में अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा बैठे थे। पुलिस ने उनको गिरफ्तार भी किया था। उसके बाद उनको जेल भेजा गया। अभी हाल में ही वो जमानत पर छूटकर बाहर आए हैं और ऐसा कहा जा रहा है, लोगों में चर्चा है कि ये मुद्दा बड़ा मुद्दा हो सकता है इस विधानसभा चुनाव में लखीमपुर के लिए। यहाँ का जो वोटर है वो इस बात से आ, उसके मन में खासा गुस्सा है कि जो किसानों की मौत हुई उनसे नाराज़गी है। अजय मिश्रा टेनी से नाराज़गी है, आशीष मिश्रा टेनी से नाराज़गी है। और उस समय चूँकि बड़ा धरना प्रदर्शन हुआ था, पूरे देश भर में आंदोलन हुआ था, इसलिए ये कहा जा रहा था, माना जा रहा था कि इस चुनाव में ये आक्रोश आ सकता है। और ये देखिए, ये दूसरा इस मतदान केंद्र का बूथ है जहां पर महिलाएं एकत्रित हैं। हम कोशिश करेंगे कि कुछ महिलाओं से बात हो जाए। ये महिलाएं बुजुर्ग महिलाएं हैं, युवा महिलाएं हैं, घर का कामकाज निपटा के सुबह से यहाँ लाइन में लगी हुई हैं। क्या कहेंगी आप, वोट देने आई हैं, क्या मुद्दे हैं?
ना जानते
कोई आपकी नज़र में कोई समस्या है गांव में?
समस्या तो बहुत है।
हाँ बताइए, क्या समस्या है?
लेटरिंग ना बाथरूम है कुछ नहीं है और खेती ना ज़मीन कुछ नहीं है।
हम्म, आप बताएंगी कुछ समस्याएं कि आपको क्या लगता है वोट देना क्यों ज़रूरी है?
सबका सब ठीक है।
महिलाएं जागरूक तो हैं लेकिन बोल नहीं रही हैं, आप बताएंगी?
मुझे कुछ नहीं कहना।
अच्छा, ये देखिए जागरूक है महिलाएं, वोट डालने आई हैं, अपने अधिकार का इस्तेमाल करने आई हैं, लेकिन मुद्दों और समस्याओं के मामले में ये खामोश हैं, कुछ भी बोलने की स्थिति में नहीं है या बोलना नहीं चाहती हैं, या चूंकि गांव बहुत इंटीरियर है और इतना एक्सपोजर नहीं है तो हो सकता है उनके मन में संकोच हो इस बात को लेकर। तो पूरा ओवरऑल नज़ारा जो इस पूर्व माध्यमिक विद्यालय बनवीरपुर का हमने दिखाया आपको, ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। और ये छोटा सा मतदान केंद्र जो है वो बड़े-बड़े बूथ या बड़े-बड़े मतदान केंद्र में भी ऐसी भीड़ नहीं नजर आती है। देखिए कुछ युवा लोग आ रहे हैं। सुनिए मैडम, यहाँ पर आप वोट डालने आई हैं, अपने अधिकार, ये सबसे बड़ा अधिकार होता है और इस्तेमाल करना चाहिए। क्या लगता है क्यों वोट डालते हैं आप लोग?
देखिए, यही लोकतंत्र का मेन वो होता है, इससे हम अपने लिए उचित नेता चुन सकते हैं जो हमारे लिए या हमारे देश के लिए अच्छा होता है। ऐसा नहीं कि हम अपना एक, हमारा एक वोट बहुत कीमती है, एक वोट से सरकार बन भी सकती है और गिर भी सकती है।
बहुत अच्छी बात है। अच्छा, स्थानीय मुद्दे क्या हैं यहाँ समस्याओं को अगर हम बात करें तो?
जी। समस्याएं सर हर जगह रहती हैं, ऐसा नहीं है कि समस्या केवल यहीं पर है, समस्या हर जगह रहती है और हर समस्या का समाधान भी सरकार करती है। तो इसलिए समस्या के यदि कहें तो समस्याएं छोटी-छोटी हर जगह रहती हैं।
अच्छा, बीते दिनों इतना बड़ा कांड हुआ जो लखीमपुर तिकुनिया, पूरे देश में चर्चा रही, उसको लेकर कुछ कहेंगी, अच्छा बुरा या कोई दोषी या निर्दोष?
देखिए सर, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, बस ये समझ लीजिए कि ये थोड़ा सा जो है कुछ राजनीतिक मुद्दे भी बन गए और कुछ जो है लोग के द्वारा भी बनाए गए, कुछ ऐसा ही है, बस समझ लीजिए।
बिल्कुल, अभी हमने बात की, आप क्या कहेंगी, कुछ अपनी बात कहेंगी, वोट डालने के लिए क्यों आई हैं आप?
नहीं बात करेंगी। तो ये देखिए, कुछ ऐसी महिलाएं भी हैं जो बड़ी जागरूक हैं और खुलकर अपनी बात कह रही हैं, लेकिन ज़्यादातर महिलाएं, चूँकि ग्रामीण क्षेत्र है तो ज़्यादातर महिलाएं अपने जो शब्द हैं उनको समेटे हुए हैं, बात करने से परहेज कर रहे हैं। तो हम बात कर रहे थे उस मुद्दे की जो तीन अक्टूबर को हुआ था, यानी तीन अक्टूबर को बीते साल 2021 को पूरे देश में तूफान मच गया था। उस मामले को लेकर किसानों ने आंदोलन किया था, कई दिनों तक आंदोलन चला, गिरफ्तारियां हुई, दोनों तरफ से एफआईआर हुई। अब आशीष मिश्रा जमानत पर भी छूट आए हैं। चौथे चरण का चुनाव चल रहा है। ये कहा जा रहा था कि इस चरण में, चौथे चरण में जो सीटें हैं वो उलटफेर होगा, कई सीटों में परिवर्तन भी हो सकता है, चूँकि किसान आक्रोशित है और आशीष मिश्रा के जमानत पर जेल से बाहर आने से उसके मन में एक असंतोष भी है। ये कितना असर दिखाएगा ये तो 10 मार्च को पता चलेगा, लेकिन वोटिंग के लिए जो उत्साह है, जो भीड़ है, वो ज़बरदस्त यहाँ नज़र आ रही है। और अब देखिए यहाँ पर पुलिस प्रशासन की तरफ से जो कोरोना संक्रमण थमने के लिए उपाय किए जा रहे हैं, ये मास्क भी बांट रहे हैं लोग, जो मास्क लाइन लगी है लेकिन मास्क जिनके पास नहीं है तो स्थानीय पुलिस अधिकारियों ने यहाँ अपनी टीम भेजी है, वो यहाँ पर मास्क का वितरण कर रही है। महिलाएं और पुरुष यहाँ पर मास्क लेने के लिए इकट्ठे हो गए हैं। तमाम जो जो मास्क नहीं लगाए हैं उनको ये दिए जा रहे हैं। तो ओवरऑल इस बूथ में, इस जो मतदान केंद्र है पूर्व माध्यमिक विद्यालय बनवीरपुर, ये मतदान केंद्र आपको इस छोटे से गांव में ऐसे भीड़, इतना उत्साह मतदाताओं में और इतनी व्यवस्थाएं शायद ही किसी बड़े मतदान केंद्र में देखने को मिले। कैमरा से राजू के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, Lakhimpur.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।